हेलो वीवर्स आज मैं लेकर आए हूँ जटपट बनने वाली रेसिपी रसमलाई की जो इंस्टेंट तयार होगी इंस्टेंट रसमलाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पे रेडिमेट रसगुला मार्केट से लिया हुआ है 200 गराम काजू है पिस्ता है बदाम है यह सारे चीज लेंगे थोड़ी थोड़ी सी और एक कटोरी मलाई है हरी लाइची है एक कटोरी चीनी है इतने सारी सामान का मैं आज रसमलाई बनाने वाली हूँ तो सुरू करते हैं रसमलाई बनाना गैस पर मैंने एक पतीला चढ़ाया हुआ है उसमें पाम से हैमन दूद डाल रही हूँ फुल क्रीम दूद है अब दूद के अंदर केसर डालेंगे 20-25 धागे केसर के हैं मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दूद में केसर को अच्छे से दूद में मिक्स कर लेंगे, केसर ने अपना कलर छोड़ दिया है दूद के अंदर देख सकते हैं, अब इसमें उबाल आने वाला है, तो इस से श्टेज पे हम इसमें चीनी भी आड़ कर देंगे, चीनी अपने मिठे का अनुसार डालना चाहिए, मैं लग मलाई डाल रहे हूं, लगवग एक कटोरी भर के मलाई भी है, हमें इस से दूद को बहुत ज्यादा सुखाना नहीं पड़ेगा, और एक चीज इसके अंदर मैं और डालूंगी, मैंने थोड़ी से दूद बचा करके रखी है, देख सकते हैं, आधी कटोरी के लगवग में दूद है, इसमें मैं आधा चमच कश्टड पाउडर डालूंगी, इससे क्या होगा दूद जो है, हम ज्यादा सुखाना नहीं पड़ेगा और ठीक हो जाएगा, और अच्छा बनेगा हमारा रसमा लाई, तो इस तरह से हम आधी छोटी चमच ही डालेंगे, हमें दूद को बहुत ज़्यादा ठीक नहीं करना है, बस हमें सुखाना नहीं पड़े, और स्वाद भी बढ़िया मिले, तो यह केसर और बदाम फ्लेवर का कश्टड पाउडर है, इससे अच्छे से मिक्स करके दूद के अंदर डालूंगी, कश्टड पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया अब सब ड्राइफ रूट जितने हैं सारे मैं दूद के अंदर एड़ करूंगी, दूद को पकते हुए लगबग 2 मिनट हो गया है, उबलते हुए, तो ड्राइफ रूट को भी डाल करके लगबग 2-3 मिनट दूद के साथ में पकाएंगे, और यह इलाइची पाउडर जा बस धीमी धीमी आज पर पके अच्छे से, तो 2-3 मिनट इसे और अच्छे से पका लेंगे, ड्राइफ रूट के साथ पकते हुए दूद 3 मिनट हो गया है, अब यह अच्छे से पक गया है, जितनी हमें गाड़ी चाहिए, उतनी गाड़ी दूद हो गई है, अब इसके रस गुले में दूद के अंदर एड़ कर दूँगी, और इसे लगबग 2 मिनट और पकाऊंगी, ताकि जितने रस मलाई का रस है, वो एक सार हो जाए, रस गुला के अंदर, रस गुला का रस भी रस मलाई में अच्छे से मिक्स हो जाए, और एकदम परफेक्ट स्वाद आय रस मलाई का, तो इस तरह लगबग 2 मिनट पका लेंगे, और रसगुला भी अच्छे से सौफ्ट हो जाएगा, अब रस गुला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूद में, और 2 मिनट पकने देंगे लो फिलें पे, रसगुला पकते वे 2 मिनट हो गया है, अब हमारा रस मला बिल्कुल पर्फेक्ट तयार है तो गैस को आफ करेंगे और रसमलाई को ठंडा होने के लिए रख देंगे जब रूम टम्प्रेचर पर आ जाएगा तो इसे फ्रीज में रख देंगे कुछ देर के लिए आदा गंटा के लिए ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए रसमलाई ठं का मन करें तो मुझे अलग से मेहनत करने के जरूरत ना पड़े एकदम सजी धजी मुझे मिले या मेरे घरवालों को मिले तो इस तरह से मैं इसे निकाल करके अच्छे से गार्निश करके ठंडा होने के लिए रखूंगी और तब ही से मैं सर्व करूंगी और आप भी जरूर बनाए और हमें बताए कैसा बना है अगले रेसिपी के साथ मिलती हूँ बाई